नमस्कार दोस्तों, gold price in India YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान के मौसम की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। राजस्थान वेदर अपडेट, सतर्क रहें राजस्थान के इन जिलों के लोग, ओले बारिश आंधी मचा सकते तबाही। आने वाले दो तीन दिनों में जोधपुर, अजमेर, भरतपुर, कोटा, जयपुर, बीकानेर और उदयपुर संभाग के कई जिलों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी। इस दौरान ओले भी गिर सकते हैं। आगामी 15 अप्रैल को उत्तर पश्चिमी और पूर्वी भागों में बारिश की संभावना जताई गई है। डॉट दरअसल प्रदेश में आंधी बारिश होने के बाद एक और नए पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है, जिसके चलते मौसम विभाग ने एक बार फिर कुछ जगहों पर आंधी बारिश और ओले गिरने का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दो तीन दिनों में जोधपुर, अजमेर, भरतपुर, कोटा, जयपुर, बीकानेर और उदयपुर संभाग के कई जिलों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी। इस दौरान ओले भी गिर सकते हैं। आगामी 15 अप्रैल को उत्तर पश्चिमी और पूर्वी भागों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार 18 अप्रैल को राजस्थान में एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो सकता है, जिसके चलते आंधी बारिश के आसार बन रहे हैं। इसके बाद गर्मी अपने तीखे तेवर दिखाएगी। डॉट तेरह चौदह अप्रैल को पश्चिमी विक्षोभ का असर गहरा रहेगा। राजस्थान के मौसम में अचानक से पलटी मार ली है। यहाँ के कई जिलों में बादल छाए हुए हैं, धूप तो नजर ही नहीं आ रही है। मौसम विभाग ने आज कई हिस्सों में आंधी बारिश और अंदर का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार अप्रैल के 13 से 14 को पश्चिमी विक्षोभ का असर गहरा रहेगा। मौसम विभाग की जानकारी के मुताबिक अजमेर, बीकानेर, जोधपुर के कई हिस्सों में बादल गरजेंगे और बारिश के भी आसार जताए गए हैं।